हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों के लिए हिंदी की worksheet लेकर आ चुके हैं और स्टूडेंट्स आज के इस वीडियो में पूरी worksheet का सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कराया जाएगा और सभी सब्जेक्ट के यहाँ पर worksheet के सॉल्यूशन हम आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं। तो आप हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। और यहाँ पर माह फरवरी की worksheet हमारे पास है। तो यहाँ पे देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले आपको अपना नाम डालना है, पिता का नाम डालना है, साला का नाम डालना है, स्कूल का यहाँ पे, इसके बाद यहाँ पे आपको अपनी कक्षा डालना है आठवीं। इसके बाद बच्चों कुछ निर्देश दिए गए हैं जिनको आप रीड कर सकते हैं और यहाँ से खंड आ प्रश्न फर्स्ट आपका शुरू हो जाता है। कुंडलियाँ छंद की विशेषताएं बताइए, गिरिधर की कुंडलियाँ पाठ से एक पद लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन फर्स्ट का आंसर पूरा आपको यहाँ पे दिया गया है। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके लिख सकते हैं पूरा आंसर या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, उसके बाद आप आंसर लिख सकते हैं। तो यहाँ पे पहले क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे है, पूरा इसी तरीके से आपको अपनी worksheet में लिख देना है। इसके बाद क्वेश्चन सेकंड आपका यहाँ से नीचे से स्टार्ट हो जाता है। देखिए, निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर उसके नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो यहाँ पे एक पद्यांश दिया गया है बच्चों और इस पद्यांश को रीड करना है और कुछ क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं, उनके आंसर आपको लिखना है। तो चलिए सबसे पहले हम पद्यांश को पढ़ते हैं। दिशा है, देखिए दिशा नहीं, यहाँ पे दिया है, साफ नहीं दिख रहा है। दिया है शांति का संदेश ही हमने सदा जग को, अहिंसा का दिया उपदेश भी हमने सदा जग को। इसके बाद कुछ लाइनें आगे हैं। ना इसका अर्थ हम पुरुषत्व का बलिदान कर देंगे, ना इसका अर्थ हम नारीत्व का अपमान सह लेंगे। देखिए नारित्व, यहाँ पे नारित्व लिखा हुआ है। इसके बाद रहे इंसान चुप कैसे, यहाँ पे देखिए किचड़घात सहकर जब उमड़ उठती धरा पर धूल जो लाचार सोई है। यह पंक्तियाँ भाषा भारती कक्षा आठ के किस पाठ से ली गई हैं। तो यहाँ पे पहला प्रश्न है और यहाँ पे इसका आंसर आपको देखने को मिल रहा है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन आपका यहाँ से स्टार्ट हो गया है। सेकंड क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर आप इसी प्रकार से लिख सकते हैं। इसके बाद स्टूडेंट्स नेक्स्ट पेज पर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, उसको हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे इसका आंसर इसी तरीके से आपको फर्स्ट का लिखना है और सेकंड का भी इसी तरीके से लिखना है। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखिए इसका आंसर आपने लिख लिया है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, उपयुक्त पद्यांश का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए। तो यहाँ पे जो पद्यांश दिया गया है इसका भावार्थ आपको अपने शब्दों में लिखना है। तो बच्चों यहाँ पे पूरा भावार्थ लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। मैं एक बार यहाँ पर रेक्टेंगल के अंदर पूरा बंद करूँगा बॉक्स के अंदर, तो ये भावार्थ रहा जो आपका क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो इसी तरीके से बच्चों आपको अपनी worksheet में लिख देना है, इसी तरीके से पूरा लिखना है। और कोई भी दिक्कत आती है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न यहाँ से दूसरा जो तीसरा प्रश्न है यहाँ से शुरू हो गया है। हमारे देश में प्रचलित विभिन्न संवत्सरों की सूची बनाइए और विक्रम संवत के अनुसार महीनों के नाम लिखिए। तो बच्चों यहाँ से आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है और यहाँ पे इसका आंसर पूरा है बॉक्स के अंदर। एक बार मैं फिर से बंद करूँगा तो यहाँ पे इसका आंसर आपको पूरा दिख गया है। इसी पूरे आंसर को प्रश्न क्रमांक जो तीसरा है इसके अंदर लिख देना है। पूरा आंसर लिखना है, आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट लेके आप लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चों, यहाँ से क्वेश्चन फोर्थ आपका शुरू हो गया है। महेश्वर पाठ के आधार पर नीचे दिए गए बिंदुओं के अनुसार महेश्वर के महत्व के बारे में एक दो वाक्य लिखिए। तो यहाँ पे देखिए पुरुष आत्मिक, पुरात्विक, देखिए पुरात्विक महत्व, पौराणिक महत्व, इसके बाद ऐतिहासिक महत्व और धार्मिक एवं सांस्कृतिक महत्व। तो यहाँ पे सभी महत्व दिए गए हैं। मेरी आवाज़ आपको थोड़ी सी डिस्टर्ब लग रही होगी क्योंकि अभी मैं थोड़ा सा बीमार हूँ, लेकिन इन सब बातों को इग्नोर कीजिए और अपने क्वेश्चन आंसर पर ध्यान दीजिए। तो आपको इतने जो आंसर यहाँ पे स्क्रीन पर दिख रहे हैं दिख रहे हैं, ये पूरे आंसर इसी तरीके से आपको लिख देना है। ऐतिहासिक महत्व, इसके बाद बच्चों आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन फोर्थ आपने देख लिया, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन फोर्थ का आंसर आपको ये दिख रहा है, बॉक्स के अंदर बंद है। और इसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ से आपका क्वेश्चन फिफ्थ स्टार्ट हो गया है। निम्नलिखित वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए। तो यहाँ पर वाक्यांश दिए गए हैं, इनके लिए एक शब्द लिखना है। सबसे पहला है प्राचीन काल से संबंधित, तो पुरात्विक यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद सेकंड है धर्म से संबंधित, धार्मिक हो जाएगा। संस्कृति से संबंधित बच्चों संस्कृति हो जाएगा। इसके बाद इतिहास से संबंधित ऐतिहासिक हो जाएगा। इसके बाद पुराणों से संबंधित पौराणिक हो जाएगा। तो इसी तरीके से जो यहाँ पे लिखे हुए हैं यही आंसर आपको अपनी वर्कशीट में सेम एज it is लिख देना है, कहें तो छाप देना है। इसके बाद स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन फिफ्थ आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए पथ भूल ना जाना पथिक कहीं, पथ में कांटे होंगे ही, दुर्वादल सरिता सर होंगे। और यहाँ पे देखिए सुंदर ग्रीबन बापी होंगे, सुंदर सुंदर निशर होंगे। इस पद्यांश का भाव अपने शब्दों में लिखिए। तो यहाँ पे बच्चों एक पद्यांश दिया गया है और इसका भाव, भाव का मीनिंग होता है अर्थ। यहाँ पे पूरा अर्थ आपको अपने शब्दों में लिखना है, भाव अर्थ। तो इससे क्या भाव सामने निकल कर आते हैं ये पूरा आपको यहाँ पे लिखना है। इसका आंसर तो बच्चों यहाँ पे लिखा हुआ है, इसी तरीके से आप भी लिख सकते हैं। सेम एज it is पूरा आंसर आपको अपनी वर्कशीट में लिख देना है। तो चलिए स्टूडेंट्स इसके बाद आगे बढ़ते हैं और यहाँ से क्वेश्चन सिक्स स्टार्ट हो गया है। क्वेश्चन सिक्स यहाँ पे दिया हुआ है और इसका आंसर नीचे है, इसी तरीके से आपको लिख लेना है। और इसके बाद देखिए यहाँ नीचे क्वेश्चन सेवेंथ है। अपनी हिंदी की वर्णमाला पढ़ी होगी आपने, देखिए हिंदी की वर्णमाला पढ़ी होगी। वर्णमाला को स्वयं उच्चारण करके देखो व निम्नांकित बिंदुओं के आधार पर उन्हें लिखने का प्रयास करिए। तो यहाँ पे देखिए बच्चों क्वेश्चन फर्स्ट है, ऐसे वर्ण जो मूर्धा के आधार पर बोले जाते हैं। तो यहाँ पे पूरे वर्ण यहाँ पे लिखे हुए हैं, इसी तरीके से पूरे उत्तर आपको अपनी worksheet में लिख देना है। तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और इसी तरीके से पूरे आंसर आपको लिख देना है। देखिए इसके अंदर क्वेश्चन फर्स्ट यहाँ पे है, सेकंड यहाँ पे है, थर्ड यहाँ पे है, तो इसी तरीके से आपको लिख देना है। और इसी में फोर्थ क्वेश्चन ये रहा, फिफ्थ ये रहा, तो एज it is आपको पूरे अपनी worksheet में लिख देना है। और इसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ से आपका प्रोजेक्ट कार्य बोले तो प्रोजेक्ट वर्क आपका स्टार्ट हो गया है। और यहाँ पे टोटल ट्वेंटी मार्क्स का है आपका प्रोजेक्ट वर्क। और यहाँ पे देखिए आप अपने परिवार के सदस्यों या घर के बड़े बुजुर्ग से बातचीत करें और निम्न बिंदुओं पर प्राप्त जानकारी को लिखिए। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए कहा गया है कि आप अपने घर में बड़े बुजुर्गों से बातचीत करें और कुछ बिंदु है मीन्स पॉइंट यहाँ पे दिए गए हैं, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करके आपको लिखना है। तो यहाँ पे सबसे पहला देखिए, कोरोना महामारी में लॉकडाउन की सूचना आपको सबसे पहले किस माध्यम से मिली? तो यहाँ पे देखिए टेलीविज़न के न्यूज़ चैनल के माध्यम से मिली, इतना सबको पता है, आप भी अपने मन से लिख सकते हैं। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, लॉकडाउन से क्या आशय है? आपको बताना है लॉकडाउन से आप क्या समझते हैं। लॉकडाउन लगने की सूचना प्राप्त होने पर आपके परिवार को कौन-कौन सी समस्याओं का सामना करना पड़ा? तो सबसे पहले तो आपको बताना है लॉकडाउन का अर्थ क्या होता है, लॉकडाउन क्या है। उसके बाद लॉकडाउन लगने की सूचना प्राप्त होने के बाद आपके परिवार को कौन-कौन सी समस्याओं का सामना करना पड़ा, इसके बारे में लिखना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे लॉकडाउन के बारे में लिखा हुआ है, इसके बाद समस्याएं नीचे लिखी हुई हैं। तो इसी तरीके से पूरा आंसर यहाँ पे जो लिखा हुआ है यही आपको लिख देना है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, लॉकडाउन में आपके परिवार में सबसे बड़ी समस्या क्या हुई और उसका समाधान कैसे हुआ, पता कर लिखिए। तो यहाँ पे आपके घर में आपको पता करना है जब लॉकडाउन लगा है तो इसके बाद आपके परिवार में सबसे बड़ी समस्या क्या थी और उसका समाधान कैसे हुआ, ये आप अपने बड़े बुजुर्ग से पता करके लिख सकते हैं या फिर उनसे भी लिखवा सकते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, लॉकडाउन के दौरान और लॉकडाउन के बाद आपकी दिनचर्या में क्या अंतर आया लिखिए। तो यहाँ पे आपको बताना है कि लॉकडाउन के दौरान जब लॉकडाउन लगा था उस समय और अब लॉकडाउन ख़त्म हो गया है, इसके बाद आपकी दिनचर्या में क्या-क्या अंतर आए या फिर परिवर्तन कह सकते हैं, वो आपको यहाँ पे लिखना है। तो यहाँ पे लिखे हुए हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, कोरोना महामारी में आपने कौन सा नया कौशल सीखा? नया कौशल से मतलब है स्किल। कोरोना महामारी के दौरान आपने कौन सा नया कौशल मीन्स कौन सी नई स्किल है जो आपने डेवलप की और क्या सीखा आपने, इसके बारे में यहाँ पे आपको लिखना है। और पूरा आंसर यहाँ पे दिया हुआ है बच्चों, इसी तरीके से आपको लिख देना है। जो आंसर यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, मैं एक बार बॉक्स के अंदर बंद करता हूँ, इसी तरीके से लिखना है। और आज के इस वीडियो में इतना ही। आज के इस वीडियो को हम यहाँ पर समाप्त करते हैं स्टूडेंट्स। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। तो चलिए गाइस, यहाँ पर वीडियो को।